एक समय की बात है, एक छोटे से गाउं में एक बच्चा कुत्ता रहता था, जिसका नाम बबलू था। बबलू बहुत ही खुशनुमा और शरारती था। उसकी आदत थी कि वह हमेशा गाउं के बच्चों के साथ खेलता और मस्ती करता। एक दिन बबलू ने एक अजीब सी छिपकली को देखा, वह बहुत ही दिल्चस्प लग रही थी। बबलू ने छिपकली को पकड़ने की कोशिश की, परन्तु छिपकली बहुत तेज थी और बबलू उसे पकड़ने में सफल नहीं हो सका। छिपकली ने बबलू से कहा, तुम मेरी तरह तेज नहीं हो सकते। बबलू ने ये सुनकर ठान लिया कि वह तेजी से दोड़ने का प्रयास करेगा। उसने दिन भर महनत और संगर्श करते हुए तेजी से दोड़ना सीखा। कुछ सपताहों बाद बबलू ने फिर से छिपकली को देखा। इस बार उसने छिपकली को बहुत आसानी से पकड़ लिया। छिपकली बहुत हैरान हो गई कि बबलू ने कैसे इतनी तेजी से बदला लिया। बबलू ने छिपकली से कहा, मैंने महनत और संगर्श करके तेजी से दोड़ना सीखा है। अगर हम महनत करते हैं और किसी भी मुश्किल को पार करने के लिए प्रतिबद्ध हैं, तो हम किसी भी चुनोती का सामना कर सकते हैं। इस घड़ी में गाउं के बच्चे बबलू से कुछ सीख गए कि महनत और संगर्श से ही सफलता की प्राप्ती हो सकती है। छोटे से गाउं में ही बबलू ने एक महत्वपूर्ण सीख दी, जीवन में मुश्किलों का सामना करने के लिए हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए।